इस सुप्रीम कोट ने दिया है बड़ा फैसला सुप्रीम कोट ने ग्रेस माक्स को रद्द कर दिया है। वहीं NTA ने सुप्रीम कोर्ट में आज बड़ी जानकारी दी, NTA ने कहा कि NEET में जिन बच्चों ने ग्रेस मार्क्स हासिल किये हैं याने कि 1563 चात्रों ने उनके पास अब दोबारा परिक्षा का आप्शन होगा 23 जून को ये परिक्षा करवाई जाएगी और 30 जून से पहले ही रिजल्ट डिकलेयर कर दिया जाएगा इसके बाद NEET की काउंसलिंग होगी हाला कि दोबारा चात्र एक्जाम देना चाहते है या नहीं ये उनका खुद का फैसला होगा लेकिन अब उनके रिजल्ट में ग्रेस माक्स काउंट नहीं किये जाएंगे सुप्रीम कोट में मामले की अगली सुनवाई अब 8 जुलाई को होगी 1563 चात्रों को ग्रेस माक्स जो मिले थे उन ग्रेस माक्स को सुप्रीम कोट ने रद्द कर दिया है लेकिन उन चात्रों के पास नीट की परिक्षा दुबारा देने का option है 23 तारी को ये परिक्षा होनी है कराई जाएगी परिक्षा चात्रों को फैसला लेना है कि वो ये परिक्षा वापस देना चाहते हैं या नहीं देना चाहते हैं जो शात्र 23 तारिक को परिक्षा देंगे उनका रिजल्ट 30 तारिक तक डेक्लेयर कर दिया जाएगा लेकिन अब उनके रिजल्ट में ग्रेस मार्क्स एड नहीं किये जाएंगे चाहे वो परिक्षा देते हैं चाहे फिर वो परिक्षा नहीं देते हैं ग्रेस मार्क्स को सुप मामले की अगली सुन्माई अब 8 जुलाई को होगी. अब नीट को लेकर सुप्रीम कोट ने NTA में अपना प्रक्ष रखा है. NTA ने कहा है कि चात्रों के पैस आप्च्छन है कि दोबारा वो परिक्षा देते हैं या नहीं देते हैं. ये उनका चात्रों का खुद का फैसला होगा. तीस सारे को ये परिक्षा होगी, तीस सारे को रिजल्ट डेक्लेयर कर दिया जाएगा. लेकिन अब आपको दिखाते हैं सवालों को जवाब क्या मिले हैं? सवाल था कि क्या ग्रेसमाक्स रद किये गए? हाँ, NTA ने ग्रेसमाक्स को रद करने का फैसला लिया है. अगला सवाल क्या है? वो भी देख लेते हैं. क्या सभी चात्रों को परिक्षा देनी होगी? नहीं. 1563 चात्रों को फिर से परिक्षा देनी होगी लेकिन ये उनका खुद का फैसला होगा. चात्रों की परिक्षा कब होगी? 23 जून को इन 1563 चात्रों की परिक्षा होगी ग्रेस मार्क्स वाले चात्र अब क्या करेंगे? या तो परिक्षा देंगे या बिना ग्रेस मार्क्स के अपने काउंसलिंग में हिस्सा लेंगे क्या काउंस्लिंग पर रोक लग गई है नहीं काउंस्लिंग पर रोक नहीं लगी है दोबारा जो परिक्षा होनी है तेज सारिक को उसके बाद काउंस्लिंग होगी क्या नीट विवाद पर अब पूरा फैसला आ गया है नहीं आया है आठ जुलाई को मामले में अगली सिनवा होगी क्या पेपर लीग की बात स्वीकार की गई है नहीं सरकार और एंटी ए दोनुने इसका खंडन किया है तो यह तमाम सवाल जो छात्रों के मन में थे कोचिंग इंस्टिूट्स जो चलाते हैं उनके मन में थे यह उनका फैसला आया है तो सुप्रीम कोट ने और सुप्रीम तो सुप्रीम कोट ने ग्रेस माक्स रद्द कर दिये एंटी ने कहा कि ग्रेस माक्स पाने वाले चात्रों के पास दुबारा परिक्षा का आप्शन होगा पेज उनको एक्जाम होगा तीस को रजल्ट खोश्चित होगा लेकिन यह आप्शन है कॉट अप डेट में लगभग तेरा लाग विद्यार्थी एक्जामिनेशन को क्वालिफाई किये साड़े चार हजार सरी के सेंटर नीट एक्जामिनेशन के लिए देश भर में होती है साड़े चार हजार सेंटर देश भर में होती है अनेक देशों में भी नीट की सेंटर होती है खाड़ी की देशों में होती है पोड़ोस की देशों में होती है और तेरा भासा में एक्जामिनेशन होता है दुरुभागे से इस बात नीट की दो कोशिन सेट्स होता है गल्ती ना हो जाए इसलिए चुनाओ एक्जामिनेशन के दिन ही सुचित क्या जाता है कोशिन सेट ए या बी को यूज क्या जाएगा इदर अब दो वन इस बार जब परिक्षा हुआ गल्ती से आउट अब 4500 सेंटर छे सेंटर में गल्ती से गलत सेट्सब कोशिन आ गई जब परिक्षा चल पड़ी कुछ समय के बाद उसको संग्यान में लिया किया और उसको उड्र करके फिर शही प्रस्टन पत्र दिया गया उसमें कुछ टाइम लॉश हुई उन छे सेंटर में लगभग 1553 1563 स्टूडेंट उसमें परिक्षा दे रहे थे उनकी मन में आया कि यह हमारी साथ थोड़ा अन्या हुई है हमारी टाइम लॉश हुई है हमारे लिए कुछ सोचनी चाहिए सुप्रिम कोट की एक स्टैंडिंग ओडर है इस प्रकार की कहीं एंटरंस में कुछ विशे आती है तो री एंटरंस ना कराते हुए एक आवरेज मार्किंग, ग्रेज मार्किंग की मेथोड पे उनको कमपनिशेट किया जा सकता है ऐसे एक सुप्रिम कोट की ओर्डर है क्लाइट की स्टूडेंट्स की क्लाइट की एक्जामेनिशन की माद्धम से NTA ने उसको अपलाई किया एक एक्सपर्ट कमिटी मिठाई उसमें से कुछ रेकोमेंडेसन आई और उसको उन्होंने अपलाई किया उसके बाद देखा गया कि कुछ विद्यारितियों की नंबर 100% हो गई उनकी जो आवरेजिंग किया गया उनको जो ग्रेस मार्क दिया गया उसमें कुछ विद्यारितियों की नंबर 100% हो गई इसमें भी फिर कुछ लोग कोट पे गए पहले कुछ लोग कोट पे कहें थे कि हमारे टाइमलस हुई कोट ने ओडर दिया तो NTA को उसमें एक किस ग्रेस मार्किंग की प्रैक्टिस को अपनाना पड़ा पद्धिती को अपनाना पड़ा फिर जब ग्रेस मार्किंग में कुछ विद्यार्थियों की नंबर हंडर परसेंट हो गई तब फिर कुछ लोग कोट पे गए उस बीच में एंटी ने फिर एक एक्सपर्ट कमिटी बिठाई अकडेमिक्स कमिटी बिठाई उन्होंने कुछ सोच समझ किया तो शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान को आप सुन रहे थे इस पूरे मामले को लेकर उन्हों चात्रों को एक बार फिर आश्वासन धो रहा है कि जिस तरह से जो भी चीज़े हुई है भवेश्य बन तमाम चीज़ों को दुरस किया जाएगा और चात्रों को बिलकुल भी अपने भवेश्य को लेकर आशंकित होने की आवश्यक्ता नहीं है किस तरह समस्या आई किस तरह से ग्रेस पाक्स दिये गए उन तवाम चीज़ों को यहां पर बता रहे थे शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान हमारे तमाम सायोगी भी हमारे साथ जोड़ चुके है जिस तरह से ग्रेस पाक्स को रद्द कर दिया गया है वहां के चात्र क्या संतुष्ठ हैं क्या कह रहे हैं वो बिल्कुल देखें यह ग्रेस है यह की सुन्योजित तरीके से दी गई वाली क्रीपा है जाच चल रही है और सुप्रीम कोड का जो फैसला है उसे हमारे च्छतिस गड़ के चात्र क्या कहते हैं कि इस तरह से कितना वो संतुष्ठ हैं पताईंगा अभी जो फैसला यह है क्य कि 93 लाग स्टुडेंट डिप्रेशन में चले गया है बहुत लोग सुसाइट भी देखा गया है कि मतलब कोई चट से कूछ जा रहा है जो भी मतलब वो सारे बच्चों पर नेगटिव इंपक्ट पड़ रहा है मेरे साब से तो एक्जाम री कंड़क्ट होना चाहिए क्यों एंटिय को फिर से एक्जाम करना चाहिए क्योंकि ये सब जो स्कोर आ रहे हैं उसको जासे उनके कॉलेज में अद्मिशन नहीं हो पा रहा है उनका फ्यूचर दाव में लग गया है कई स्टूडन इतने अच्छे नमबर लाने के बाद भी कॉलेज में अद्मिशन नहीं मिल और शात्र चाने की एंटिय को फिर से एक्जाम करना चाहिए और ग्रेसमार्क्स रद कियें उसके मिलागए हैं लेकिन अवे एंपेर में आपकार रूख कर रही हुं आपर वहाँ पर बिलसपूर में चात्रों का है बिल्कुल अपना जी मेरे साथ स्टूडेंट से नीट के किस तरीके से देखते हैं सुप्रीम कुट के फैसले को 1563 बच्चों को फिर से एक्जाम देना होगा जो ग्रेस मार्क लाएं क्या लग रहा है किसी भी परिस्तिती में एक सरमान फैसला नहीं है सुप्रीम फोट का क्य एक्जाम दिला रहे हैं तो क्या ही होना है इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि नीट के स्टूडेंट जब एक्जाम हुआ उसी समय से पटना हर्याना बहुत से प्रजेस में जो लोग गिरफतार किये गए वो लोग कोने पेपर लिकान में और पटना के सास्तिर नगर ठाने में एफ यार किस नाम से पंजीबत की गई है जब तक सरमान एक फैसला नहीं आएगा कि पूरे बच्चों का एक्जाम लिया जाएगा कि पूरे बच्चों को ऐसा फैसला जब एंटिय यहां तक जुगाव बन गया है एंटिय के उपर कि आपको 1563 बच्चों को एक्जाम दिला सब्सक्राइब कर दोबारा देना मंजूर है लेकिन जो एक्जाम फीज है उस एक्जाम फीज को निसूल कर रखना पड़ेगा क्योंकि 1500 रूपे भी अगर एवरेज मांक्स एवरेज अमांट मनें कि तो उसका तीन तो 75 कर रोड रूपए लगबाग धानली भी सामने आ रह सब्सक्राइब कर देखते हैं सुप्रीम कोट के फैसले को मैं जीस तरह की से देख रहा हूं मेरे को नहीं लगता कि यह फैसला सही है क्योंकि 1563 वच्चे बस पेपर नहीं दिलाये थे दिलाये थे 24 लाग से अधिक 36 गड़ से दिलाये थे 45 से 50 ज़र लोग बाकिया ने सवाल है लेकिन सुशील पहले मैं आपका रुक कर रही हूं जड़ा बताएं इसको लेकर जो पेपर लीक को लेकर क्या कहा ग्यार्ज कोर्ट में क्योंकि तमाम अलगर चार्त्रों के रियक्शन से ही हैं कि यह पूरा न्याय नहीं है सुशील ठीक है मैं आपके पास लॉटूंगी बितलेश का अभी रुक कर लेते हैं सुशील का कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम है शायद मैं वापस लॉटूंगी आपके पास सुशील इसी सवाल को लेकर बितलेश आप बताएं वहाँ पर क्या रियाक्शन से देखिए इस वक्त में साथ में नीट के बच्चे मुझूद हैं इनसे हमने भी समझा कि आकिर दिक्कते कहां पर हुई और फैसले के बाद में इनका क्या कुछ कहना है सबसे पहले इनका ये कहना है कि 2023 में 600 प्लस जो स्कोर था उसमें 26,000 बच्चे थे लेकिन 2024 में 76,000 होगए यानी 76,000 होगए दूसरी तब उन्होंने ये कहा कि जब ग्रेस मार्क दिया गया था तो ग्रेस मार्क देने के पहले उन्हें क्यों नहीं बताए गया था उनके जो ल सबसे पहले तो अभी एक और न्यूज सामने आ रही थी कि एक दिन के लिए फिर से रेजिस्टेशन बिंडो ओपन हुई थी जिसमें कुछ बच्चों ने फिर से अपलाय किया था नीट का एप्लिकेशन फॉर्म बरा था तो और फिर मतलब ये भी हो सकता है कि उन्ही जो आ जिस दिन एप्लिकेशन फॉर्म फिर से फिर से फिल हुए है तो क्या उनको बहुत सेंटर मिला है ये वाला डाटा भी एंटे ने अभी हमको कुछ भी नहीं बताया है उसके बाद में ये भी है कि जिस सेंटर में उन बच्चों ने एक्जाम दिया था उनका स्कोर कितना है उनका स्कोर सर मैं बतारू ना जो लिष्ट एक एक एंटे ने सबसे जिस दिन रिजल्ट आया था चार जून को हां सर ये भी बहुत बड़ा डाउट है कि आपने 14 जून से पहले 4 जून को ही रिजल्ट दे दिया अब आप सुप्रियम कोट में ये भी बोले कि हमारा कुछ भी हमने गलत नहीं किया है तो ये गल्दी चुपा नहीं गल्दी क्यों चुपाई गई फिर मीडिया की यार्ड में लेकर अभी भी कई सारे सवाल चात्रों के मन में हैं और जो डाउट से हैं वो क्लियर नहीं हुए है सुशी आप सुन पा रहे हैं मुझे सुशील एक तो पेपर लीक को लेकर भी चात्र कह रहा है कि अभी उसमें कुछ नहीं हुआ है एंटीय ने सिर्फ 1563 चात्रों की ही बात कही है लेकिन सभी चात्रों का वापस एक्जाम होना चाहिए और जो एकी साथ एकी इंसिट्यूट से टॉपर्स निकले हैं उसको लेक किसमार को रद कर दिया जाएगा पेपर लीक की बात जो सामने आ रही है पेपर लीक के मामले में एंटीय ने पहले ही स्पष्ट किया है कि वो चात्रों के हित को लेकर पूदी जिम्मेदारी से काम कर रहे हैं और ऐसे में तमाम चात्रों के द्वारा जो आरोप लगाए सुप्रीम कोट में बिंडो ओपन रखा है सुप्रीम कोट में कहा है कि अगर उसके संभाख्ष कोई ऐसा तत्र आने वाले दिनों में आएगा और यह पता चलता है कि वाकई यह जो निट की परिक्षा हुई है फिर सिग्नल फ्रीज हो गया है सुची लोटेंगे आपके पार शालेंदर भदौरे कर उकर रहते हैं शालेंदर आप बताए वहाँ पर क्यूंकि हमने देखा किस्ता से चात्र मांग कर रहे थे सुप्रीम कोट में जो आज को सुनवाई हुई और जो ग्रेस मार्क को वापस लेने की बात कही है उससे आपको का लगता है उससे सब कुछ ठीक हो जाएगा देखे पहले तो यह जो ग्रेस मार्क नेर से हटा दे गए हैं यह अच्छी चीज है और हम लोगों के मतलब एक छोटी सी सफलता तो इस फिल्ड में मिली है या इस अभियान में मिली है ठीक है कि कही ना कहीं ग्रेस मार्क जो सुप्रीम कोट ने उसको हटा दिया है लेकिन जो फैंसले से 1563 बच्चों को वापस से एक्जाम देने के लिए बोला गया है या फिर अपने मार्क को रिटेन कर सकते हैं लेकिन उजो उनके एक्च्छल मार्क होंगे उसमें से बोनस मार्क को हटा दिया गया या ग्रेस मार्क को हटा दिया गया बट दिक्कत यहां पर यह आई इसको आप कैसे देखते हैं और आप जो सुप्रीम कोट का फैसला है क्या लगता है आप लोगों पर कुछ फर्पड़ेगा इसका नहीं पड़ेगा जब बच्चे एक साल मेहनत करते हैं उसके बाद रिजल्ट ऐसा आता है तो बच्चों को क्या यह नहीं लगेगा कि अगर मौका मिलता भी है तो हम इसी में अपने पूरा देने का प्रियास करते हैं लेकिन अगर एंटिये ऐसा करता है फिर हमारा क्या होगा फिर ऐसे थे वह डॉक्टर बनने का सपना ही छोड़ देंगे लोग जी आठ तारीक फिर से एक सुनवाई भी है आप लोग क्या चा बाकी लोगों का क्या मैं अगर जस्टिस हो रहा है तो सभी का होना चाहिए ना इसलिए जब अगर डी नीड हो तो सभी का हो अगर बनने का फिर देंगे लोग जाए और आज जो एंटी का एसुरेंस आया है उसमें कुछ हद तक जश्टिस तो बच्चों को मिला है इसमें उन बच्चों को नीड देने का बापस मौका मिलना है जिनको ग्रेसमाक्स दिये गए जो कि स्वागत करने योग है इसला लेकिन उन बच्चों का क्या कशूर जिन बच्चों ने हाई कोर्ट में केस नहीं किया था कि उनका भी टाइम बेस्ट हुआ है क्योंकि टाइम तो इन बच्चों का भी बेस्ट हुआ है ना तो फिर इनको भी तो लीनिट का मौका मिलना चाहिए यहां फर्क इसलिए है मतलब कि नियाय मिला है लेकि वो पूरा नहीं अधूरा है क्योंकि सभी बच्चों ने कोर्ट में केस नहीं किया था हर बच्चे के पास लीगल एडवाइजर नहीं होते है ना ही इतना पोटेंशियल होता है कि वो है न कोर्ट में केस कर सके अगर उसका एक्जाम होल में 15 विसमें टाइम बेश्ट हुआ है बट बहुत सारे बच्चों का हुआ है फिर से 1560 बच्चों को ही क्यों और बी कुछ बच्चे है हमारे साथ उनसे बात करेंगे आप बते कि क्या चाहते हैं आप लोग और इस बार जो एक्जाम के रिजल्ट आया आप लोग कैसी रिजल्ट रहे और क्या लगता कि यह सब नहीं हुआ तो कैसे होती जी जो इस वार जो रिजल्ट आया है मतलब रिजल्ट आने से पहले जो हम लोगों ने मतलब की जो खुछ से चेकिंग की थी उसके अकॉर्डिंग सब लोग बहुत खुछ थे मतलब की सभी की इतने नंबर आ रहे थी कि वह इस वार एमई वीएस कॉलेज में जा रहे थे लेकिन जैसे जो ऑफिसियल रिजल्ट आया उसके बाद जैसा रिजल्ट रहा मतलब की जो ग्रेस माक का चला और बच्चों के नंबर जो कम आये हैं उसके बाद ना जी कुछ कहना ह क्योंकि इतना मतलब पहली बार नीट के एक्जाम में पहली बार ऐसा हुआ है चाहिए इंदौर की बात हो भुपाल की हो रायपूर की बिलासपूर की बद्रदे चतीज़गर के जो अलग जगहों में राने वाले चात्र हैं वो अभी भी संतुष्ट नहीं है उनका यही ए 12 से एक्जाम देने का मौका दिया जाए बहुत शुक्री आप सभी का इस पूरी बातचीत के लिए चात्रों से बातचीत करने के लिए उनके जो डाउट्स हैं उन्हें सामने लाने के लिए और देखिए यहां पर एंटी ने साफ कर दिया है कि जिनने ग्रेस मार्क्स दिये नहीं चाहे तो आप परिक्षा नहीं दे सकते हैं लेकिन अब आपके मार्क्स में ग्रेस मार्क्स काउंट नहीं किये जाएंगे